अभी हमारे गेम में फुल मैप रैंक का नया सीजन season 36 आ चुका है। एंड अगर आप भी सीजन सोलो में रैंक पुश कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा काम की होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैंने आपको हर एक चीज के बारे में पूरी अच्छी तरह से बताया कि कैसे आपको सोलो में रैंक पुश करनी है सीजन के स्टार्टिंग में। तो यार बस बने रहना मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले कैरेक्टर कॉम्बिनेशन की बात करें तो देखो यार, जिस भी कैरेक्टर कॉम्बिनेशन के साथ आप सबसे ज्यादा कंफर्टेबल फील करते हैं, आपको सबसे ज्यादा प्लस होता है, उसी के साथ आपको गेम प्ले करना है। जैसे कि मैं सोलो में रैंक पुश करते time Homer, Maxim, Luketa and elite Andrew का यूज करता हूँ। मैं होमर को इसलिए यूज करता हूँ ताकि मेरे को शॉर्ट रेंज फाइट में काफी ज्यादा एडवांटेज मिले। फुल मैप में आप लॉन्ग रेंज फाइट तो काफी आसानी से जीत जाते हैं, बट शॉर्ट रेंज फाइट ना थोड़ी मुश्किल होती है। तो इसलिए देखो, अगर आपको भी शॉर्ट रेंज फाइट में थोड़ी दिक्कत आती है तो आप होमर कैरेक्टर का जरूर से यूज कर सकते हैं। एंड पेट की बात करें तो इसमें मैं यूज कर रहा हूँ फ्लैश पेट का स्किल। अभी के टाइम फाल्को लेने का कोई फायदा नहीं है, इसका स्किल पूरी तरह से बदल दिया गया है, तो इसलिए आप फ्लैश पेट का स्किल यूज कर सकते हो, जिससे कि अगर कोई बंदा आपको पीछे से डैमेज करेगा ना तो आपको वहां पे कम डैमेज पड़ेगा। एंड वहीं अगर आप ओरियन कैरेक्टर के साथ खेलते हो ना तो आप पेट में जरूर से ओटेरो पेट को लेके खेलना। एंड लोड आउट में मैं यूज कर रहा हूँ सीक्रेट क्लू। सीक्रेट क्लू की वजह से आपको स्टार्टिंग में ही अच्छी खासी लूट मिल जाती है, जिससे कि आप स्टार्टिंग में काफी आराम से सर्वाइव कर सकते हो। यहाँ देख लेता हूँ कि हमारा सीक्रेट क्लू का सप्लाई मिशन कहाँ पे है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा सप्लाई मिशन मिल और शिपयार्ड के बीच वाले एरिया में है। ये प्लेन के पास से दूर है, जिसकी वजह से यहाँ पे मैं काफी आराम से सर्वाइव कर सकता हूँ। यहाँ पे शायद ही कोई बंदा आए। अब लैंड करने के बाद मैं जल्दी से भागते हुए यहाँ पे सप्लाई मिशन के पास आ जाता हूँ। एंड इसको ओपन करने के साथ ही मेरे को मैक टेन सुपर मेडिकेट, एक लेवल थ्री का बैग एंड एक लॉन्च पैड मिल गई है। लूटने के बाद ना मैं यहाँ पे होमर कैरेक्टर के स्किल को ऑन कर देता हूँ, जिससे कि अगर कोई बंदा मेरे आसपास होता है ना तो उसका लोकेशन मेरे को पता चल जाएगा जब उसे होमर का ड्रोन जाके हिट कर देगा। तो होमर की वजह से ना मेनली आपको दो एडवांटेजेस मिलते हैं। एक तो शॉर्ट एंड फाइट में आपको काफी ज्यादा एडवांटेज मिलता है एंड दूसरा इससे आपको एनिमीज का लोकेशन काफी आसानी से पता चल जाता है। फुल मैप में क्या होता है कि बंदे बहुत ही ज्यादा कैंप करते हैं, तो अगर आप किसी भी जगह पे लूटने के लिए जाते हो ना तो आपको सबसे पहले अपना होमर कैरेक्टर का स्किल ऑन कर देना है। अगर कोई भी एनिमी वहां पे होगा ना तो आपका ड्रोन उसे जाके हिट कर देगा, फिर आप वहां पे बच जाओगे। अभी यहाँ पे मैं उस एरिया को पूरी अच्छी तरह से लूटने के बाद शिपयार्ड आ जाता हूँ। यहाँ पे मैं लूट करने को सोचता हूँ तो मैं सबसे पहले अगेन होमर को चालू कर देता हूँ। एंड यहाँ पे देखो मेरा ड्रोन आगे जाने लगता है, यानी कि यहाँ पे एक बंदा है। तो जैसे ही मुझे बंदे का लोकेशन पता चलता है तो मैं शिपयार्ड में नहीं जाता हूँ। स्टार्टिंग में देखो आपको ज्यादा से ज्यादा फाइट को अवॉइड करने का ट्राई करना है, आपको टॉप ट्वेंटी में आने तक पूरी अच्छी तरह से सर्वाइव करने का ही ट्राई करना है। अभी मैं अपने मैकलेरन को उठा के जल्दी से यहाँ से निकल के वेंडिंग मशीन के पास आ जाता हूँ। अब वेंडिंग मशीन को जब मैं ओपन करता हूँ तो यहाँ पे डिस्काउंट होता है, तो सबसे पहले मैं ग्रोजा एक्स खरीद लेता हूँ। ये काफी अच्छी गन है, अगर आपको ये मिलेगी ना तो जरूर से यूज करना। एंड फिर इसके बाद मैं एक आर्सेनल की ले लेता हूँ एंड एक्टिव स्किल में मैं क्रोनो का स्किल परचेस कर लेता हूँ। आपको भी वेंडिंग मशीन से ना क्रोनो का ही स्किल खरीदना है, क्योंकि जब आप बहुत ज्यादा डैमेज हो जाओगे ना तो वहां पर शील्ड लगा के आप काफी आराम से बच सकते हो। अब इसके बाद मैं आर्सेनल को ओपन करके जल्दी से लूट लेता हूँ। देखो लूट में आपको ज्यादा से ज्यादा सुपर मेडिकेट्स रखने का ट्राई करना है। अगर आप नॉर्मल मेडिकेट नहीं भी रखते हो ना तो भी चलेगा, बट आपको ज्यादा से ज्यादा सुपर मेडिकेट्स रखने का ट्राई करना है, क्योंकि यार देखो अगर आप खासकर मैक्सिम के साथ सुपर मेडिकेट का यूज करोगे ना तो आपको बहुत ही ज्यादा फायदा मिलेगा। अगर आपको एनिमी बहुत ज्यादा डैमेज करने के बाद आपके ऊपर रश करने लगता है तो आप जल्दी से अपने आप को हील कर सकते हो। एंड हाँ, आपको जितने भी इनहेलर्स मिलते हैं ना उन सभी इनहेलर्स को आपको पिकअप कर लेना है। ये भी आपको फाइट लेते टाइम एंड जोन कवर करते टाइम काफी ज्यादा हेल्प करेगा।
अभी यहाँ पे सामने एक साइबर एयरड्रॉप गिरा होता है तो उसे मैं यहाँ पे एक लेवल तक चार्ज करने के लिए आ जाता हूँ। देखो मैं जब कोई भी ड्रॉप लूटने जाता हूँ ना तो मैं सिर्फ और सिर्फ लॉन्च पैड के लिए ही जाता हूँ। लॉन्च पैड अगेन यार आपको बहुत सारे सिचुएशंस में हेल्प करता है। अगर आपके ऊपर थर्ड पार्टी हो जाता है तो आप काफी आसानी से वहां से लॉन्च पैड लगा के निकल सकते हो। एंड अगर आप जोन के बाहर फंस जाते हैं तो आप लॉन्च पैड लगा के जोन के अंदर आ सकते हो। अभी यहाँ पे इस ड्रॉप को एक लेवल तक अपग्रेड करने के बाद मैं इसे छोड़ देता हूँ, मैं ज्यादा अपग्रेड नहीं करता हूँ। अभी मैं क्योंकि जोन के अंदर होता हूँ तो यहाँ पे मैं थोड़ी देर सर्वाइव करने का सोचता हूँ। अभी यहाँ पे मैं सीढ़ी से ऊपर आता ही हूँ कि एक बंदा ना ड्रॉप को लूटने के लिए आ जाता है, तो उसको मैं ग्रोजर से थोड़ा बहुत डैमेज दे देता हूँ। फिर जल्दी से होमर को ऑन करके उसके ऊपर रश करने चला जाता हूँ। इसको जब होमर हिट करता है ना तो ये बंदा मूवमेंट भी नहीं करता है, जिसके बाद मैं काफी आसानी से इस बंदे को फिनिश कर देता हूँ। अब इसको फिनिश करने के बाद मैं वापस इसी घर में यहीं पे आके सर्वाइव करने लगता हूँ अगले जोन बनने तक। फिर जैसे देखो अभी हमारा अगला जोन बना है तो यहाँ पे मैं जोन का रोटेशन लेने लगता हूँ। मैं इधर आगे एयरड्रॉप के पास आता ही हूँ कि एक बंदा मेरे को पीछे से डैमेज कर देता है, तो मैं जल्दी से ग्लू लगा के अपने आप को हील कर देता हूँ। हील करने के बाद मैं अभी इस बंदे से फाइट नहीं लेता हूँ क्योंकि यहाँ पे मेरे पास एक अच्छा खासा कवर नहीं होता है, तो इसीलिए मैं सीधा आर्सेनल पे ही आ जाता हूँ। अभी मेरे पास जोन का एडवांटेज है क्योंकि जिस एनिमी ने मेरे को डैमेज किया था वो जोन के बाहर है एंड मैं अभी जोन के अंदर हूँ, तो यहाँ पे मैं उसका वेट करते रहता हूँ। यहाँ पे मेरे पास जो लॉन्च पैड होती है ना उसे मैं आगे आके यहाँ पे अच्छी तरह से सेट कर देता हूँ ताकि अगर यहाँ पे कोई फाइट हो जाए तो मैं जल्दी से यहाँ से निकल पाऊँ। अभी यहाँ पे देखो ये बंदा जोन के बाहर से अंदर आ रहा होता है तो इसे मैं कितनी आसानी से ग्रोजर से खत्म कर देता हूँ। तो इसलिए देखो जो भी छोटे छोटे जोन्स होते हैं ना उन्हें आपको पहले ही कवर करने का ट्राई करना है एंड आपको जोन के बाहर कम से कम फाइट लेने का ट्राई करना है। अभी यहाँ पे नीचे के साइड एक और बंदा होता है जिसको मैं थोड़ा बहुत डैमेज करता हूँ एंड उस बंदे को ना नीचे से एक और बंदा डैमेज करने लगता है। अभी ये बंदा जैसे ही खत्म होता है ना तो जो दूसरा बंदा होता है वो मेरे को बहुत ही ज्यादा डैमेज दे देता है। तो यहाँ पे मैं जल्दी से ग्लू लगा के अपने आप को हील कर देता हूँ। यहाँ पे मैं फाइट को कंटिन्यू नहीं करता हूँ क्योंकि जोन बहुत ही ज्यादा डैमेज दे रहा था, तो इसलिए मैं जल्दी से यहाँ पे लॉन्च पैड का यूज करके जोन के अंदर आ जाता हूँ। अभी मैं जोन के अंदर जैसे ही आता हूँ मैं सबसे पहले कवर में चला जाता हूँ एंड यहीं पे मैं थोड़ी देर सर्वाइव करता हूँ। यहाँ पे मैं यूवी लाइट का भी यूज कर लेता हूँ जिससे कि मेरे को बंदे का लोकेशन पता चल जाए। लास्ट जोन में आपको यूवी लाइट्स का जरूर से यूज करना है, आपको जोन रोटेशन लेते टाइम ना काफी ज्यादा हेल्प करेगा। अभी जब मैं पूरी तरह से कंफर्म हो जाता हूँ कि ऊपर के साइड कोई भी एनिमी नहीं है तो मैं थोड़ा आगे आ जाता हूँ एंड यहाँ पे मैं जैसे ही आगे आता हूँ ना तो जो बंदा मेरे को बहुत ही ज्यादा डैमेज किया था वो जोन के अंदर आता रहता है, तो उस पर मैं लगातार ग्रोजा से फायर करते रहता हूँ। अभी अपडेट के बाद ना ग्रोजा का रिकॉल ना मेरे को थोड़ा ज्यादा लग रहा है, तो इसी कारण मेरे को थोड़ी दिक्कत आ रही थी, बट फिर भी मैं उसके ऊपर लगातार फायर कर करके लास्ट में उसे फिनिश कर देता हूँ। यहाँ पे फिर से देखो क्योंकि मैं पहले ही जोन के अंदर आ गया था ना तो इसी वजह से मेरे को एडवांटेज मिल गया एंड इस बंदे को मैं फिनिश कर पाया। अब इसको फिनिश करने के बाद मेरे को लेफ्ट साइड में ग्लू दिखती है तो मैं जल्दी से अपने लेफ्ट साइड में ग्लू लगा देता हूँ। लास्ट जोन में ना आपको बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना है, अगर आपके पास ग्लूआस होती है तो आपको ग्लूआल लगाने में कंजूसी नहीं करनी है। अभी देखो जैसे ही हमारा अगला जोन बनता है तो मैं फिर से यहाँ पे लॉन्च पैड लगा के जोन के अंदर आ जाता हूँ एंड यहाँ पे आने के साथ ही सामने मेरे को एक एनिमी दिख जाता है जिसे मैं तो डैमेज कर ही देता हूँ बट साथ ही वो भी मेरे को काफी ज्यादा डैमेज कर देता है। तो मैं जल्दी से ग्लू लगा के अपने आप को सुपर मिडी से हील कर लेता हूँ। अभी ऊपर के साइड दो बंदे फाइट ले रहे होते हैं एंड तीसरा बंदा मेरे सामने होता है। यहाँ पे मैं इस फाइट को जल्दी से जल्दी खत्म करना चाहता हूँ क्योंकि अगर ये फाइट लंबी चली ना तो ऊपर वाला बंदा मेरे ऊपर थर्ड पार्टी कर सकता है, तो इसलिए मैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए जल्दी से होमर को ऑन करके उसके ऊपर रश कर देता हूँ। फिर जैसे इसको होमर हिट करता है ये बंदा भी देखो ठीक से मूवमेंट नहीं कर पाता है एंड इसको मैं पूरा डैमेज कर देता हूँ। फिर इसका सोनिया एक्टिव हो जाता है। अब ये बंदा दिमित्री लगा के अपने आप को ग्लोअल से पैक करने लगता है बट यहाँ पे छोटा सा गैप बच जाता है तो मैं जल्दी से ग्लोअल के अंदर आके अपने किल को फाइनली कंफर्म कर देता हूँ। अब इसको फिनिश करने के बाद हमारे मैच में बचता है सिर्फ एक ही बंदा तो उसका लोकेशन जाने के लिए मैं सबसे पहले यूवी लाइट का यूज कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं पेड़ के कवर के पीछे आके चुपचाप बैठ जाता हूँ एंड मैं वेट करते रहता हूँ उस बंदे का। फिर इस बंदे को मैं जैसे ही स्पॉट करता हूँ मैं इसके ऊपर फायर कर देता हूँ एंड ये बंदा ग्लो लगा देता है। मेरे को ना यहाँ पे थोड़ा और वेट करना चाहिए था, बट कोई नहीं यार, अब चलो फायर कर ही दिए तो फाइट ले ही लेते हैं। यहाँ पे मेरा होमर का स्किल भी चार्ज हो जाता है तो मैं ग्लोआ लगा लगा के इसके ऊपर रश करने लगता हूँ। ये वाली फाइट ना बहुत ही लंबी चलती है, इसको जैसे ही होमर हिट करता है ना मैं इसको बहुत ही ज्यादा डैमेज देता हूँ, बट फिर भी ये बंदा क्रोनो लगा के बच जाता है। यहाँ पे मैं उससे थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करने का ट्राई कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास एक एसएमजी गन है। अगर आपके पास भी एसएमजी गन होती है ना तो आपको भी थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करना है जिससे कि आपका ड्रैग हेडशॉट काफी आसानी से लग पाए। एंड वहीं अगर आप शॉटगन का यूज करते हो तो आप एक्सट्रीम शॉर्ट रेंज में फाइट ले सकते हो। अभी ये बंदा देखो मेरे को बहुत ही ज्यादा डैमेज कर देता है, तो मैं अगेन जल्दी से ग्लोआ लगा देता हूँ एंड फिर मैं जल्दी से सुपर मेडिकेट का यूज कर लेता हूँ। मैक्सिंग की वजह से देखो मेरा हेल्थ कितना जल्दी फुल हो गया। अब हील करने के बाद मैं उसके ऊपर रश करने के लिए सोचता हूँ, बट मेरे पास कोई ग्लोआल ही नहीं होता है, तो मैं थोड़ा देर वेट करता हूँ अपने ग्लोआल बनने का। तो जैसे ही ग्लोआल बनता है यहाँ पे मैं थोड़ी देर वेट कर लेता हूँ। अब इस बंदे के पास एसवीडी वाई होती है तो ये मेरे को ग्लोआल के हार पर डैमेज देने लगता है, तो फिर मैं बाहर निकल के इसको काफी ज्यादा डैमेज कर देता हूँ एंड फिर लास्ट में मैं फाइनली इस बंदे को खत्म करके इस मैच को बुया कर लेता हूँ। देखो लास्ट जोन्स में ना कॉन्फिडेंस काफी ज्यादा मैटर करता है। आप जब कॉन्फिडेंट रहोगे ना तो आप वहां पे कोई भी गलती नहीं करोगे एंड आप उस फाइट को जीत जाओगे। तो यार यही था आज के लिए, इसमें मैंने आपको पूरी अच्छी तरह से बता दिया कि आपको किस तरह से सोलो में रैंक पुश करना है सीजन के स्टार्टिंग में। अब अगर आपको फुल मैप के लिए एक बेस्ट कैरेक्टर कॉम्बिनेशन चाहिए तो आप लेफ्ट वाली वीडियो को देख सकते हो एंड वहीं अगर आपको सीएस में रैंक पुश करने की टिप्स चाहिए तो आप राइट वाली वीडियो को देख सकते हो। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे एक लाइक जरूर कर देना एंड अगर आप हमारे चैनल पर नए तो इसे सब्सक्राइब कर देना। तो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं एक और वीडियो में।